दोस्तों, आज आप लोगों के लिए एक बहुत अच्छी वेट लिस्ट साइट लेके आया हूँ, जिसका नाम है Defi 2.0। डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया है, उस पर जैसे ही क्लिक करेंगे साइट का पेज ओपन हो जाएगा। मिडिल में जो क्लेम योर Defi हैंडल लिखा है उस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको आपका इनविटेशन कोड मिलेगा, उसमें आपको कुछ नहीं करना है, सिर्फ कंटिन्यू पे क्लिक करना है। अगर आप चेंज करना चाहो तो कर सकते हो। Defi के बाद आपको 8 अल्फा न्यूमेरिक लेटर्स डालना है। नेक्स्ट आपको आपका यूजर नेम बनाना है। यूजर नेम 6 कैरेक्टर या उससे ज्यादा का होना चाहिए। स्पेशल कैरेक्टर का यूज नहीं कर सकते। नेक्स्ट आपको पासवर्ड क्रिएट करना है। पासवर्ड 8 कैरेक्टर या उससे ज्यादा का होना चाहिए। पासवर्ड स्ट्रांग होना चाहिए, इसलिए आप अल्फा न्यूमेरिक यूज करके पासवर्ड बनाइए। फिर आपको आपका ईमेल एड्रेस डालना है। ईमेल एड्रेस डालने के बाद आपको एक कोड आपके मेल एड्रेस पे आएगा, वह पिन यहाँ डालना है। कोड डालने के बाद आपको फिनिश पे क्लिक करना है। जैसे ही फिनिश पे क्लिक करोगे आप देख सकते हो आपका अकाउंट क्रिएट हो गया है। अब आपको गो टू डैशबोर्ड पे क्लिक करना है। यह आपका डैशबोर्ड है। आपके यूजर नेम के नीचे 3 आइकॉन है, उसमें से फर्स्ट मेल वाला ग्रीन हो गया है और बाकी 2 ऑरेंज में है। वह दोनों को भी ग्रीन करना है। इसके लिए आपको पहले दोनों में से एक आइकॉन पे क्लिक करना है। जैसे ही आप कोई एक आइकॉन पे क्लिक करोगे आपको टास्क वाला पेज पे ले आएगा। इसमें आप देख सकते हो कि 3 स्टेप्स दिए हैं, वह कंप्लीट करना है। आप देख सकते हो कि ट्विटर और टेलीग्राम नॉट वेरीफाई दिख रहा है। अब एक एक करके दोनों को वेरीफाई करेंगे। सबसे पहले आपको आपका ट्विटर प्रोफाइल का यूजर नेम डालना है और ऐड ट्विटर पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको वेरीफाई ट्विटर आएगा, उस पे क्लिक करना है। जैसे ही आप वेरीफाई ट्विटर पे क्लिक करोगे एक पॉपअप विंडो ओपन हो जाएगा और उसमें आपको ट्वीट पे क्लिक करना है जो ब्लू में लिखा है। ट्वीट पे क्लिक करने के बाद आपको आपके ट्विटर पे लेके जाएगा और वहां एक पॉपअप विंडो ओपन होगा, उसमें आपको कुछ लिखना नहीं है, सिर्फ पोस्ट पे क्लिक करना है। पोस्ट करने के बाद आपको उसकी लिंक को कॉपी कर लेना है। जो लिंक आपने कॉपी की थी वह लिंक स्टेप 2 वाली कॉलम में डाल देनी है और वेरीफाई पे क्लिक करना है। यह वीडियो का फर्स्ट पार्ट था, इसके आगे के स्टेप्स सेकंड वीडियो में बताऊंगा। यह वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। वीडियो को लिखे कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना और बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा। Thank you very much.